पपीता एक ऐसा फल है जिसका सेवन करना हर किसी को पशंद होता है वैसे अगर देखा जाए तो कच्ची अवस्ता पपीते का रंग हरा होता है लेकिन जब यह पक जाता है तो इससे रंग पीला हो जाता है इसके कच्चे और पके फल दोनों ही उपयोगी में आते हैं कच्चे फलों की सबजी भी बनती है और पका हुआ पपीता खाना हमारी सीहत के लिए फायदे मंद होता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि कच्च्च पफिता भी स्वास्त के लिए काफी अच्छा होता है क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन्स पाय जाते हैं जो सरीर को कई वीमारीों से दूर रखने का काम करते हैं हर रोज कच्चे पपीता का सेवन करने से पेड़ से लेकर कैंसर तक की बीमारिया दूर हो जाती है विटामिन ए विटामिन सी मैगनिसियम और पोटेसियम से भरपूर कच्चा पपीता डियाबिटीज रोग्यों के लिए बहुत ही रामबाण है कच्चे पपीते को चटनी और सबजी के रूम में भी खाय जाता है इसके अलावा आपको बता दे कि हर रोज कच्चे पपीते का सेवन लीवर के लिए भी बहुत फायदेमंद माना जाता है यह लीवर को मजबूती देता है पील या आदि में लीवर के कमजोर पढ़ जाने की इस्तिती में इसके सेवन से इसके साथ ही कच्चे पपीते का सेवन करने से कॉलोन और प्रोटेस्ट कैंसर का खत्रा कम होता है इसमें पाई जाने वाले आंटियूक्सिडेंस फीटो निउट्रेंट्स और फलेवर नोइड सरीर में कैंसर की कोशिकाउं को बनने से रोखते हैं इसी के साथ ही आपको बत पाइडा सेवन होता है को सूघल की मात्रा को बढ़ता है इस से डायबिटीज-ख में में हो क्यों के दिके से रिजवान खान कि पुलक.